Hello everyone, this is Mukesh, well, कभी-कभी हम लोग अपने day-to-day life में SS and dresses को बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग काते हैं, किस-किस के लिए तुमने नयोता भिजवाया है, किस-किस के लिए तुम कपड़े ले रहे हो, किस-किस के लिए तुमने टिकट खरीदे हैं, किस-किस के लिए आज खाना बना ह है, यह मिठाई यहां किस-किस के लिए है, बताओ, तो SS and dresses को इंगलिस में बनाने के लिए किस-स्ट्रेक्चर का यूज किया जाता है, तो आइए हम लोग जानते हैं, and before knowing the structure, सबसे पहले हम लोग जानते हैं, किस-किस के लिए, इसको इंगलिस में क्या कहते हैं, इसके अब यहाँ पर देखिए, tense के according to यहाँ पर helping वब आएगा, जो भी tense होगा, उसका helping वब लिखेंगे, उसके बाद लगाँगे subject, और subject को लिखने के बाद, हम लोग लगाएंगे main verb, जो भी वरब आएगा, यह भी जो है tense के according to बदल जाएगा verb, ठीक है, और last में गर कोई word बज जाता है तो last में other words में लिखेंगे इस structure को better तरीके समझने के लिए हम लोग कुछ एक jumpers लेते हैं तो आज का पहला sentence है ये मिठाया किस किस के लिए है तो इस sentence के लिए आपको येगा for whom all are the sweets for whom all are the sweets next sentence है किस किस के लिए आज खाना बना है अक्सर ये question हम लोग पुछने अपने family member के साथ कि किस किस के लिए आज खाना बना है या खाना पका है ये sentence है passive voice का तो इसके लिए आपको येगा for whom all has the food been cooked next sentence किस किस के लिए तुमने ticket खरीदा है means ticket खरीदे है मतब बहुत सरे tickets है तो इस sentence के लिए आपको येगा for whom all have you bought tickets for whom all have you bought tickets bought के जगा purchase का भीज़ कर सकते है next sentence है तुम किस किस के लिए कपड़े ले रहे हो या आप किस किस के लिए कपड़े ले रहे है continuous sentence है तो इसके लिए आपको येगा for whom all are you buying dresses for whom all are you buying dresses dresses के जगा clothes लगा सकते है for whom all are you buying clothes next sentence है किस किस के लिए उसने नहता भेजा है तो इस sentence के लिए आप कहिएगा for whom all has he sent invitation for whom all has he sent invitation guys इसी जूरी मायप कोईग संदेज देराइस को ट्रांसल की जाट की जाट की जाट की जे comment box में if you make any mistake then I'll correct it thank you for watching my video and do not provide to share this video